दुनिया में आपको जो काम करना है, वो एक चीज़ है। आप उसे कैसे करते हैं, वो अलग चीज़ है। जब आप दबाव की बात करते हैं तो आप ये नहीं कह रहे कि क्या करना है और क्या नहीं करना है। आप कह रहे हैं कि जीवन में चीज़ों को कैसे करना है। अगर एक डिज़ाइन स्कूल चलाना एक बड़ा दबाव बन रहा है और एक, अगर एक व्यवसायी की तरह जीना दबाव बन रहा है तो इसे मत कीजिए, बीच पर टहलने चले जाइए। लेकिन वहाँ भी दबाव है है ना? तो दबाव नौकरी या उस औहदे के कारण नहीं है जिसे आप संभाल रहे हैं। दबाव और तनाव इसलिए हो रहा है क्योंकि आप नहीं जानते कि अपने शरीर को कैसे संभालें, अपने मन को कैसे संचालित करें और अपनी भावनाओं को कैसे संभालें। ये इंसानी सिस्टम इस धरती पर सबसे परिष्कृत मशीन है। क्या आपने इसका यूज़र मैनुअल पढ़ा है? पूरी समस्या यही है। अगर आप वैसा करते हैं तो बाहरी परिस्थितियाँ बस एक खेल जैसी होंगी। आप किस हद तक खेल सकते हैं? हो सकता है कि आप मेरी तरह ना खेल पाएँ, लेकिन आप अपनी सर्वोच्च क्षमता से खेलेंगे और ये ठीक है। आपको किसी दूसरे की तरह नहीं खेलना है, लेकिन आपको अपनी सर्वोच्च क्षमता से खेलना चाहिए। अगर उसकी खोज नहीं की गई है, जब आप पर दबाव पड़ता है तो उसकी खोज नहीं हो पाएगी। जब आप पर दबाव पड़ता है, जब आप तनाव में होते हैं तो आप अपनी पूरी क्षमता के साथ नहीं जिएँगे। जब आप दबाव में हों तो छोटे मोटे काम भी नहीं हो पाएँगे। अगर आपके भीतर एक खास स्तर की शांति और मिठास है तो आपका शरीर और आपकी बुद्धिमत्ता पूरी तरह से काम करेगी।
So, this is about playing this life out. This is not about proving something to somebody.
तो ये इस जीवन को पूरी तरह से खेलने के बारे में, ना कि किसी को कुछ साबित करने के बारे में। बात बस इतनी सी है कि अगर आप सफल होना चाहते हैं, आखिरकार आपके आसपास का हर कोई सफलता का ही सम्मान करेगा, ठीक है? अगर आप सफल होना चाहते हैं तो आपको अपने भौतिक शरीर और अपने मन का पूरे तरीके से उपयोग करना सीखना होगा। तो केवल दो ही चीज़ों का, और यकीनन बाहरी हालातों को नियंत्रित करना होगा। पर बाहरी हालातों को संभालना मूल रूप से इस पर निर्भर करेगा कि आप अपनी बुद्धिमत्ता और अपने शरीर का कितने अच्छे से उपयोग कर सकते हैं। अब जब आप जब आप दबाव पैदा कर रहे होते हैं तो एक स्तर पर इसका मतलब है कि आप, आपकी बुद्धि आपके खिलाफ हो गई है। यह आपके लिए काम नहीं कर रही, यह आपके खिलाफ काम कर रही है। किसी और को आपको पीड़ा देने की ज़रूरत नहीं है, आप उसे खुद ही पैदा कर रहे हैं।
तो आप कह रहे हैं कि खुशी तभी आ सकती है जब आप सफलता प्राप्त करें?
नहीं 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 नहीं, मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा। मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आप खुश हैं, सिर्फ़ तभी आपका शरीर और मन सबसे अच्छे स्तर पर काम करेंगे। अगर वे अपने सर्वश्रेष्ठ पर काम करते हैं तो आपकी अपनी काबिलियत और हमारे आसपास के हालात, वो कैसे काम कर रहे हैं, इस पर सफलता निर्भर करेगी। आपकी सफलता सिर्फ़ आपकी योग्यता के बारे में नहीं है, हालात भी मौजूद हैं।
ये सारी चीज़ें जिस तरह साथ आती हैं, उससे सफलता का स्तर तय होगा। तो मैं ये कह रहा हूँ कि आप खुद जैसे हैं, वो पहला कदम है। आप जो करते हैं, वो दूसरा कदम है। लेकिन हर कोई दूसरे कदम को पहले उठाने की कोशिश कर रहा है और ये कभी काम नहीं करेगा।